Hello everyone, welcome to Kauser Classes. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे NIOS 12th class home science का सॉल्व पेपर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि आप आपके जो क्वेश्चन पेपर है उसको कैसे सॉल्व करें, किस तरीके से आपको आंसरिंग करनी है ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें, किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले काफ़ी बच्चे मेरे पास कमेंट कर रहे हैं कि मैम जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप उनकी वीडियोस प्रोवाइड कर दीजिए, उन पर वीडियो बना दीजिए। तब कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस पहले ही मैं चैनल पर अपलोड करवा चुकी हूँ। वरिंदर कौर मैम ने वीडियो बनाई थी। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि उन क्वेश्चंस को देख लीजिए, काफ़ी एक्सपीरियंस टीचर हैं। जो क्वेश्चंस उन्होंने बताए थे पेंटिंग में वही क्वेश्चंस बच्चों के आए हैं टेंथ क्लास में। तो आप क्वेश्चन क्या करें, एंड जो क्वेश्चन हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं वही क्वेश्चन आपके पेपर में आ भी रहे हैं, तो आप इन क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लें। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से उनको उनको देख लीजिए। साथ ही ये जो आपको क्वेश्चन पेपर है इसके पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड करके आपने देख लेना किस तरीके से आपको आंसर देने हैं, कितने वर्ड में आंसर देने हैं, वहाँ से आपको एक आइडिया लग जाएगा, ठीक है, सॉल्व क्वेश्चन पेपर का। आपको क्या करना है, काफ़ी बच्चे स्टार्टिंग से करना स्टार्ट कर देते हैं क्वेश्चन को, ठीक है, तब कि उन्हें लगता है कि उनको आंसर इसका आता नहीं है अच्छे से, लेकिन फिर भी वो क्या करते हैं कि क्वेश्चन आंसर नंबर वन डाला, फिर उसका क्वेश्चन लिख दिया, आंसर लिख दिया, फिर क्वेश्चन नंबर टू डाला, उसका आंसर लिख दिया, इस तरीके से लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो टीचर की नज़रों में पहले ही आपकी जो आंसर सीट है वहाँ पर कुछ बच्चे क्या करते हैं, एक तो ओवर राइटिंग भी कर देते हैं। अगर मान लो कोई लाइन आपसे ख़राब होगी तो उसको एक लाइन से क्रॉस कर दो ताकि वो ठीक लगे देखने में, ऐसा नहीं करना, ठीक है, जैसे कि बच्चे इस तरीके से कर देते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ आपकी फर्स्ट जो पेज है ना उस पर मतलब आपका जो इंप्रेशन है वो अच्छा जाए टीचर की नज़रों में। तो आपको आंसरिंग कैसे करनी है, आंसरिंग आपको करनी है कि आपको मान लीजिए question number ten, question number ten का आंसर पहले आता है, मतलब उनको उसका आंसर आपको अच्छे से आता है, तो आपको शुरुआत आंसर नंबर टेन से करनी है, ठीक है। आंसर नंबर टेन लिखो और बस अपना आंसर लिखना स्टार्ट कर दो। फिर आंसर नंबर मान लीजिए इलेवन आपको अच्छे से आता है तो उसका आंसर लिखना स्टार्ट कर दो। ये नहीं देखना कि फर्स्ट से ही स्टार्ट करना है, नहीं, आपको क्या करना है ये देखिए, आपको सबसे पहले जो उन आंसर को लिखना है जो हाँ जहाँ पर आपको लगता है हंड्रेड परसेंट कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे से आता है, आप इस आंसर को लिख सकते हैं। जितने भी ये क्वेश्चन इस टाइप के, उन क्वेश्चन को सबसे पहले करिए ताकि टीचर जब कॉपी चेक करे तो उसको लगे कि हाँ बच्चे ने काफ़ी अच्छे से पढ़ाई भी करी है और साथ ही साथ बच्चे ने अपने आंसर्स को भी सही तरीके से वहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। दूसरे आपको उन क्वेश्चन को लिखना है जहाँ पर आपको लगता है पचास परसेंट आपके जो क्वेश्चन है वो सही है और पचास परसेंट आप उसको बना लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को आपको सेकेंड नंबर पर रखना है और इन क्वेश्चन को लिखना है। थर्ड नंबर पर आपको ऐसे क्वेश्चंस को रखना है जिनका आंसर आपको नहीं आता, अब ठीक है, तो उसके उस केस में आपको क्या करना है, उनको ऐसे छोड़ कर नहीं आना, आप वहाँ पर उनको बनाकर आइए अपनी लैंग्वेज में, ठीक है, उनको बनाकर लेकर आइए और उस साथ में पेपर खाली नहीं छोड़ कर आना है, ठीक है। काफ़ी बच्चे होते हैं एक दो क्वेश्चन अटैम्प्ट किया जो उनको आता है, बाकी पूरा पेपर खाली छोड़ देते हैं, ऐसा आपको नहीं करना, ठीक है। क्वेश्चन आपको बताए हैं वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है, उन, उन वीडियोज़ को देखिए, उन क्वेश्चन को प्रिपेयर करिए। इस तरीके से अगर आप अपना क्वेश्चन पेपर कर कर आते हैं सॉल्व तो आपको आसानी से अच्छे मार्क्स मिलेंगे और टीचर की नज़रों में भी आपके जो आंसर सीटें देख के वो खुश हो जाएगा और सही से आपको मार्क्स भी देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें एंड पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिए और इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिए ताकि और बच्चों की भी हेल्प हो जाए। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। All the best for your exam, thank you for watching.